तो चलिए आज हम बनाते हैं हरे प्याज और आलू से बनने वाला कुछ चटपटा सा नाश्ता, जिसे आप सुबह के नाश्ते या कोई मेहमान आए तो झटपट से बनाकर सर्व कर सकते हैं। इसके लिए मैंने छः से सात हरी प्याज ली हैं और दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। अब हरे प्याज को वाइट पार्ट के साथ इस तरह से कट कर लेंगे। सभी प्याज को बारीक इस तरह से काट लेना है। सभी प्याज बारीक कट कर लिए, उनको एक बाउल में डाल लेंगे। अब आलू की भी कटिंग करेंगे। आलू को हमें छिलके के साथ ही काटना है। आलू को मैंने पानी से अच्छे से पहले से ही धो लिए थे। इतनी क्वांटिटी में दो से तीन लोगों के लिए नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। आप अपने अकॉर्डिंग क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब इनको भी हरी प्याज में मिला लेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब इसमें एक चम्मच बारीक कुटा हुआ अदरक डालेंगे और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। फिर इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा नींबू का रस। आप नींबू की जगह अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। फिर इसमें एक कप बेसन डाल देंगे। अब थोड़ा पानी डालेंगे और इन सबको एक साथ मिला लेंगे। हमें इसे हाथ की मदद से ही मिलाना है ताकि बेसन हरी प्याज और आलू पे अच्छे से कोट हो जाए। अब ये तैयार हो चुका है। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें तेल गरम करेंगे। अब हाथ में थोड़ा बैटर लेंगे, छोटी छोटी पकौड़ियाँ तल लेंगे। हमें कढ़ाई में इतनी ही पकौड़ियाँ डालनी है जितनी उसमें आसानी से आ जाए। हल्का सा सिकने के बाद इनको पलट लेंगे और बस ऐसे ही अलट पलट कर इनको क्रिस्पी बना लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है इनका और खाने में तो ये लाजवाब ही होगी। बस थोड़ा सा और सिकने देंगे इनको। पकौड़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गई है, इनको एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। ये देखिए कितनी क्रिस्पी और कितनी लाजवाब लग रही है। तो चलिए जल्दी से इनको गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। होली भी पास में आ रही है, आप होली के दिन इसको बनाइए, सभी को ये बहुत पसंद आएगी। ऊपर से थोड़ा चाट मसाला डाल दीजिए। चाट मसाले से इनका टेस्ट और भी दुगना हो जाएगा। शाम की हल्की फुल्की भूख में बनाइए और चाय के साथ मज़े लेते लेते खाइए। देखिए ये अंदर से भी कितनी अच्छे से सिक गई है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक, कमेंट एंड शेयर कीजिए। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।